नमस्कार उत्राखन साइंस एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है। योसर्क राज्य में प्रध्योग्य की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्धती में सम्यक बदलाव की आवशक्ता को ध्यान में रखते हुए। शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्षित, इकंटेंट, सुदूर, छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा। धन्यवाद। इस वीडियो में हम बात करेंगे सरल लोलक की यानि की सिंपल पैंडूलम की। तो यदि किसी पदार्त के भारी लेकिन बिंदू सद्रिशकन को एक भारहीन लंबाई में न बढ़ने वाली पून लचीली डोई के एक सिरे से बांध कर किसी ध्रिड आधार से लटका दें तो इसे सरल लोलक कहते हैं यानि की कुछ इस प्रकार से ठीक है यानि की यहाँ प आपको दिख रहा है नीले रंग का यह भारी है लेकिन कैसा है बिंदू सद्रिशकन है और जो यह आपको डोरी दिख रही है जिससे हमने इसे लटकाया है यह कैसी होनी चाहिए भारहीन तथा लंबाई में न बढ़ने वाली पून लचीली ठीक है ऐसा ना हो कि कुछ समय ब अब देखे व्यवहार में बिंदू द्रव्यमान और भारहीन डोरी संभव तो नहीं है ऐसा तो नहीं हो सकता कि हमें जो डोरी मिलेगी उसमें भार होगा ही नहीं है ना तो ऐसा संभव तो नहीं है यानि कि परिभाशा के अनुसरा सरल लोलक को नहीं बनाया जा सकता है ठी मान लीजिए कि हमारे पास L लंबाई के सरलोलक को L लंबाई यानि की ये जो इसकी लंबाई है ये कितनी है ये L है अब मान लीजिए इसे ही इसकी माद्यस्तिती जैसे ये आपको दिख रहा है तो एक ऐसा है ये अपनी माद्यस्तिती में है अब यदि हम इसे एक छोटे से को लोन मान लीजें, थीटा से इस प्रकार से विस्थापित करें. देखिए, इस प्रकार से ठीके, मान लेते हैं, माध्यस्तिती पर इसकी जो पॉजेशन है, वो O है, यहाँ पर इसकी पॉजेशन हम P मान लेते हैं, अब कुछ समयवाद क्या होगा? जब यहां से आएगा तो यह इधर आएगा यानि कि इस तरीके से आएगा यानि कि जो यह pendulum है यह इस तरीके से गति कर रहा है केतनी बाद समझ में आई? अब मान लीजिए कि यदि जो गोलक है यहां पर इसका द्रव्यमान M है कितना है यहाँ पर मैं लिख देती हूं इससे लिखते है M ठीक है, इसका द्रव्यमान M है, कैतनी बात समझ में आई एवम जो माध्य इस्तिति है उससे जो विस्थापन किया गया वो कितना है, वो X है, यानि कि यह X है केतनी बात समझ में आई अब देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे जो यह गोलक है इसका जो भार है वो इस दिशा में कारेरत होगा और कितना होगा mg होगा अब यदि हम इस वेक्टर का वियोजन करें तो आपको याद है न हम वियोजन कैसे करते थे तो यहाँ पर जो यह angle है यह theta हो जाएगा तो जो यह वाला इसका घटक है यह mg क्या होता था? cos theta और जो यह वाला घटक है यह mg sin theta हो जाएगा ध्यान से देखिए तो जो यह वाला घटक है कौन सा? mg sin theta यह यहाँ पर इस गोलक को या इस pendulum को वापस इसकी माध्य स्थिती पर लाने में मदद कर रहा है यानि की यह यहाँ पर इसे प्रत्यानन बल दे रहा है क्या इतनी बात समझ में आई? बताईए ठीक है तो यहाँ पर गोलक पर जो कारेरत प्रत्यानन बल है वो कितना आ जाएगा? f बराबर अब क्योंकि यह गती की विपरीत दिशा में है तो यह माइनस mg sin theta हो जाएगा क्या इतनी बात समझ में आई? अब देखिए क्योंकि मैंने यहाँ पर कहा था कि जो यह कोण theta है यह कैसा है? यह अल्प कोण है यानि कि बहुत ही जादा छोटा है जब कोण बहुत ही जादा छोटा होता है तो sin theta लगबग theta के बराबर हो जाता है ठीक है? तो यहाँ पर हम इसे क्या लिख सकते है? इन फैक जो tan theta है वो भी लगबग theta के बराबर हो जाएगा जब जो theta है वो बहुत ही जादा छोटा होगा तो यहाँ पर f आजाएगा minus mg और sin theta के जगे हमने सिर्फ theta लिख दिया और कारण क्या है? क्योंकि जो theta है वो एक अल्प कोण है क्या पर यह बहुत ही important है हो सकता है आप इसे काफी lightly ले लेकिन नहीं यहाँ पर यह अल्प कोण है इसी लिए हम sin theta को theta लिख पाए हैं otherwise हम ऐसा नहीं कर सकते हैं क्या इतनी बात समझ में आई अभी तक अब मान लीजिए यहाँ पर इस बिंदू को मैंने नाम दिया S आप ध्यान से देखिए triangle OPS में देखा आपने? तो क्या आप मुझे यहाँ पर sin theta की value बता सकते हैं कितनी आएगी? तो perpendicular upon hypotenuse L आजाएगी और sin theta क्या है? लगभग theta के बराबर है क्योंकि यह बहुत ही जादा छोटा है यानि कि theta की जगे हम क्या लिख सकते हैं? हम x by L लिख सकते हैं क्या आपको इत्ती बाद समझ में आई? तो यहाँ पर क्या आजाएगा? minus mg x by L आजाएगा ठीक है? और यह क्या है? यह f है यानि कि यहाँ से क्या हो जाएगा? ध्यान से देखते रहेगा f by x क्या आजाएगा? तो यह आजाएगा minus mg by L ठीक है? अब यहाँ पर f क्या था? तो f यहाँ पर प्रत्यानन बल है और हम यह जानते हैं कि प्रत्यानन बल जो होता है minus k x होता है यानि कि यहाँ से यदि आप f by x देखें तो क्या आजाएगा? minus k आजाएगा? यानि कि जो यह f by x है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं minus mg by l है तो हम इसे k कह सकते हैं ठीक है? क्योंकि minus यहाँ पर already f में है तो यह जो k है यह कहलाता है spring नियतांक ठीक है? spring नियतांक कि एतनी बात समझ में आए तो देखें हमने इसे कैसे यहाँ पर relate किया है अब यदि यहाँ पर मैं बात करूँ किसकी आवर्थकाल की आवर्थकाल को हमने प्रदर्शित किया था t से तो यह हो जाएगा 2 pi under the root जड़त विया नियतांक upon spring नियतांक और spring नियतांक है k जो कि क्या आया mg by minus mg by l कि अतनी बात समझ में आई तो अब हम यहाँ पर जो values होनी चाहिए वो put कर देंगे और देखते हैं हमें क्या मिलता है तो t हमें मिल चाएगा 2 pi under the root जड़त विया जो नियतांक है वो m है upon spring नियतांक आएगा mg upon l यहाँ पर हमने minus इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हम यहाँ पर सिर्फ परिमान की बात कर रहे हैं तो यहाँ से क्या हो जाएगा यह cancel हो जाएगा तो हमें क्या मिल जाएगा हमें यहाँ पर मिल जाएगा t बराबर 2 pi under the root l upon g यह यहाँ पर बहुत ही जादा important है इसके बहुत जादा applications आते हैं तो यह जानना आपके लिए बहुत ही जरूरी था मैं उमीद करती हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि जो सरल लोलक होता है वो किस प्रकार कार्य करता है